नमस्कार दोस्तों, Pooja designs and stitching channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में एक सिंपल सा back neck design देखने वाले हैं। तो देखिए, साढ़े पाँच इंच हमने शोल्डर लिए हैं और साढ़े पाँच इंच आर्मोल है, चौंतीस साइज है चेस्ट की, तो उसका चौथा भाग लिया है। अट्ठाईस इंच हमारी कमर है, तो उसके अकॉर्डिंग हमने मेजरमेंट ले लिया। आपका जो भी मेजरमेंट है आप उसके अकॉर्डिंग लीजिए। तो देखिए, दो इंच मैंने नेक की चौड़ाई रखी है और नीचे से हम साढ़े दस इंच रखेंगे। देखिए, दस इंच, साढ़े दस इंच पर आप इसको रख सकते हैं और वी लीफ नेक में हम बनाएंगे। तो इस तरीके से देखिए, यहाँ पर बॉक्स तैयार कर लेंगे। सबसे पहले we straight नेक पर को ड्रॉ करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसमें थोड़ा सा इस तरीके से कर्व देते हुए राउंड यहाँ पर लगाएंगे। देखिए हल्का सा, तो यहाँ से इसकी चौड़ाई बढ़ जाएगी, तभी ये सेफ में आएगा और तभी ये नेक अच्छा लगता है। बिल्कुल स्ट्रेट में अगर आप इसको बनाओगे तो बहुत छोटा नेक हो जाता है, इसलिए इस स्टाइल में या इस तरीके से कट करें। और ऊपर से हमने इसमें शोल्डर हाफ इंच ज़्यादा रखे हैं। डीप नेक है बट ये इतना नहीं खुलेगा जितना हमारा राउंड नेक खुलता है, इसलिए अगर इस तरीके का नेक आप बनाते हैं तो आपको शोल्डर जैसे नॉर्मल डीप नेक में आप लेते हैं उससे हाफ इंच आपको यहाँ पर ज़्यादा लेना है। पेस्टिंग पेपर पर इस तरीके से ड्रॉ करके और कट कर लेंगे। देखिए जिस तरीके से हम हर नेक को कट करते हैं, और मैं इसको लाइनिंग के फैब्रिक पर अच्छे से पेस्ट कर लूँगी। पिन लगाकर इस तरीके से कट करें ताकि जो पेस्टिंग पेपर हमारा कहीं से भी ना खिसके। ये देखिए इस तरह की सेफ आ जाएगी, बिल्कुल स्ट्रेट हमारी यहाँ पर नहीं है। तो इसको देखिए मैंने अच्छे से इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं, और मैं इसको पेस्टिंग पेपर पर इस तरीके से पेस्ट करके और नेक को हम यहाँ पर बना लेंगे। देखिए, और एक्स्ट्रा फैब्रिक को चारों तरफ से कट करके इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। अब इसको बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करेंगे और एक सेंटर लाइन हम इसमें बनाएंगे ताकि जब नेक को पार्ट में हम जोड़ें तो बिल्कुल सेंटर लाइन से सेंटर लाइन को मैच करते हुए, ये देखिए इस तरीके से अच्छे से इसका सेंटर ड्रॉ कर लें और सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लें। तो इस तरीके से नेक हमारा ये रेडी कर लिया है हमने। अभी देखिए डिजाइन बनाएंगे, उससे पहले देखिए जो बिल्कुल जो पेस्टिंग पेपर है उसके बिल्कुल जड़ों में सिलाई लगानी है। देखिए इस तरीके से नोक को नीचे रखेंगे और सुई को और इस तरीके से पूरे में सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई क्या हमें बाहर की साइड दिखेगी, तो उस पर हम डिजाइन को ये देखिए यहाँ पर डिज़ाइन जब अटैच करेंगे, देखिए मैं ट्रायंगल की डिज़ाइन यहाँ पर बनाऊँगी, बहुत सिंपल डिज़ाइन है और विदाउट लाइनिंग का ये हमारा ब्लाउज रहेगा। तो इस तरह की आप विदाउट लाइनिंग में भी बना सकते हैं। डिज़ाइन बहुत सिंपल सा है और बहुत सुंदर लगेगा दिखने में, सिंपल डिज़ाइन है और बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से देखिए दो बाय दो का फैब्रिक लेंगे और उसके छोटे छोटे से ट्रायंगल इस तरीके से बना लेंगे। ये हमने ट्रायंगल बनाकर तैयार कर लिया। अब ये देखिए हमें कहाँ पर ऐड करने हैं वो देखिए। तो ये जो हमने अभी सिलाई लगाई थी उसको इसीलिए हमने लगाया था ताकि उसके ऊपर ऊपर हमें इनको अटैच करना है। तो देखिए इस तरीके से ट्रायंगल को ऊपर की साइड अच्छे से सेट कर लें, जो भी आपके अच्छे से सेट हो रहा है। और ये नोक है वो बिल्कुल बराबर बराबर आनी चाहिए और इस सिलाई के ऊपर ही हमें सिलाई को लगाना है। इससे क्या है कि अंदर की जो जब इसको अटैच करेंगे तो बिल्कुल जो ये इसके जो धागे वगैरह हैं, जो फैब्रिक रहता है, तो इनविजिबल हमारी ये डिजाइन हो जाएगी, अंदर की साइड चली जाएगी पूरी और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ जो अंदर की जो पट्टी है वो निकल कर तैयार होगी। तो इस तरीके से देखिए ट्रायंगल को स्टिच करते जाएँगे। एक के ऊपर थोड़ी सी नोक को हमें एक ट्रायंगल के ऊपर रखनी है, दूर दूर नहीं लगाना है, थोड़ा थोड़ा ऊपर रखते हुए और इसी तरीके से चारों तरफ नेक में इनको सेट करना है। और इस बात का हमें ध्यान रखना है कि जो हमने सिलाई लगाई है उस सिलाई पर ही हमारी इनकी सिलाई आनी चाहिए। इसी तरीके से हम पोटली बटन भी ऐड कर सकते हैं, वो भी हमारे बिल्कुल इनविजिबल तरीके से अटैच होंगे और फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। सभी को इस तरीके से सेट करें। बस आपको ध्यान रखना है कि जो इनकी नोक है वो बिल्कुल बराबर बराबर आए, कोई छोटी कोई ऊपर कोई नीचे ऐसे ना हो। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि जब नेक बनेगा तो उसमें बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारा नेक होना चाहिए। छोटी साइज है तो मेरा अस्सी सेंटीमीटर में ये जो ब्लाउज है वो पूरा तैयार हो जाएगा। इसमें क्या है कि अगर इस तरीके से आपको बनाना है तो आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक लें क्योंकि पट्टी में भी जाता है। पट्टी मैंने यहाँ पर अलग कलर की लगाई है। अगर मैं इसमें पट्टी भी इसी तरीके की यूज करती तो ये फैब्रिक हमारा कम पड़ जाता है। इसलिए अगर आप कोई भी डिजाइनर ब्लाउज बनाते हैं तो आप लगभग कस्टमर से कहें और एक मीटर फैब्रिक आपको लेना ही लेना होगा। तो ये देखिए इस तरीके से ब्लाउज का जो पार्ट है उसमें भी हम सेंटर में लाइन बना देंगे और एक छोटा सा कट लगा देंगे। ये देखिए अब इसको खोलेंगे तो सेंटर लाइन हमें यहाँ पर मिल गई है। तो सेंटर लाइन से इसकी सेंटर लाइन को अच्छे से मैच करेंगे। ये देखिए पिन यहाँ पर अच्छे से अटैच कर लेंगे, अच्छे से इसको सेट कर लेंगे। कोई नीचे से जो ट्रायंगल है कोई मुड़ा हुआ ना हो, इस बात का ध्यान रख लें। और इस तरीके से कई जगह पिन लगाकर इसको अच्छे से सिक्योर करके और फिर अभी देखिए जो हमने पहले सिलाई लगाई थी उसी सिलाई पर हमें अब सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है। इसीलिए हमें पहले वो सिलाई लगानी होती है, तो वो सिलाई हमारे बहुत काम की होती है, उसी से ये डिजाइन यहाँ पर तैयार होगा। तो ये देखिए अब नोक को नीचे करेंगे सुई की को और इस तरीके से मोड़ते हुए पूरे पर सिलाई लगा देंगे। तो इससे बिल्कुल फिनिशिंग के साथ सिलाई हमारी लगेगी। इस तरीके से कट कर देंगे नेक को।
और सेंटर में एक नॉच लगाएँगे ताकि बिल्कुल जो वी है एकदम अच्छे से बाहर की साइड जो नेक है हमारा अच्छे से कॉर्नर है उसका अच्छे से निकल के आए। छोटे छोटे कट लगा देंगे इस तरीके से और इसको बाहर की साइड पलट देंगे। अब ये देखिए कितने फिनिशिंग के साथ हमारी यहाँ पर पट्टी लगी है। तो देखिए नाखून से प्रेस करते हुए अच्छे से पट्टी को अंदर दबाएँ और डिजाइन को बाहर की साइड निकालें। तो इस तरीके से निकाल के और फिर इस पर अच्छे से हमें प्रेस को लगा लेना है ताकि बिल्कुल डिजाइन बहुत फिनिशिंग के साथ सेट हो जाए। ये देखिए सारे कॉर्नर्स इस तरीके से हमने अच्छे से निकाल लिए हैं और इसके ऊपर मैंने प्रेस लगा के देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ ही हमारा तैयार हुआ है। पट्टी देखिए आप पीछे की साइड से देख सकते हैं कितना बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगा है, कहीं कोई हमारा फैब्रिक यहाँ पर नहीं दिख रहा है। अब जो नीचे की कमर पट्टी है वो मैं यहाँ पर अब लगाने वाली हूँ। तो देखिए इस तरीके से आप कमर पट्टी लगा लें और मैं जो बैक साइड की जो दोनों टक्स हैं वो कमर पट्टी के ऊपर ही लगाऊंगी। ये देखिए, और यहाँ पर जो एक एक इंच की हमने cutting में बैक साइड की जो टक्स ली थी उनको भी हम यहाँ पर डाल लेंगे। बहुत सिंपल सा डिजाइन है और जैसे डेली यूज की साड़ियों में हम इस तरीके का डिजाइन बना सकते हैं, जल्दी बन जाता है। और ये देखिए, और दिखने में भी बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए दोनों टक्स हमारी यहाँ पर इस तरीके से लगी है। अब ये देखिए बैक साइड में यहाँ पर मैं एक बो बनाने वाली हूँ। तो बो के लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है। ये देखिए मेरा बस इतना ही फैब्रिक यहाँ पर बच रहा था चौ चौकोर में, तो मैंने ये यहाँ पर ले लिया है। आप बो की साइज़ को छोटा बड़ा कर लें, इसलिए मैं यहाँ पर मेजरमेंट नहीं बता रही हूँ। लगभग ये ये देखिए तीन बाई तीन का फैब्रिक है और इस तरीके से कॉर्नर को कट कर लेंगे और बीच में चारों तरफ हमने सिलाई लगा ली है, बीच में हम यहाँ पर एक कट लगाएंगे और इसको पलटेंगे। देखिए छोटा सा कट लगाया मैंने और अब पूरे फैब्रिक को बाहर की साइड इस तरीके से पलट लेंगे। आप कोई फ्लावर वगैरह कुछ भी अटैच कर सकते हैं या एज चीज़ आप छोड़ भी सकते हैं और उसमें कोई मोती या चारों तरफ लेस भी लगाकर तैयार कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग भी कुछ भी यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं थोड़ा बहुत। तो देखिए कॉर्नर इस तरीके से पिन से निकाल लेंगे बिल्कुल अच्छे से। और जो स्क्वायर पीस है इसको या तो आप प्रेस लगा लें, अच्छे से प्रेस लगा के और इस तरीके से तैयार कर लें। सेंटर में इस तरीके से इसको देखिए यहाँ पर इसकी ये बो बना के और हम लगाएंगे। तो मैं इसमें बीच में मोती लगाऊंगी गोल्डन कलर के। तो हाथ की सुई से मोती लगा लिए देखिए मैंने। अब हम इसको सेंटर में अटैच कर लेंगे।
आप चाहें तो कोई बटन भी लगा सकते हैं। और इस तरीके से देखिए मैंने तीन मोती राउंड में लगा लिए हैं यहाँ पर और इसको यहाँ पर इसी तरीके से अच्छे से हाथ की सुई से टक कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको अटैच कर लिया है। अब जो ये हमारे ट्रायंगल्स जो हमने बनाए, इनके बीच बीच में मैं एक एक मोती अटैच करूँगी। तो देखिए दो मोती मैंने अटैच कर लिए। किस तरीके से अटैच करने हैं वो आप देखिए। इस तरीके से बीच में से सुई को निकालेंगे। कहीं भी हमें धागे को बीच में से तोड़ना नहीं है, पूरे में लगा कर कंप्लीट करना है। तो इस तरीके से कहीं भी कोई धागा वगैरह दिखाई नहीं देगा। इसी तरीके से आप इसको अच्छे से अटैच कर लें सारे मोती देखिए। तो इससे क्या है कि इसका लुक और भी सुंदर आ जाएगा। और आप चाहें तो यहाँ पर चारों तरफ़ लेस भी अटैच कर सकते हैं गोल्डन कलर की या जो भी आपकी मैचिंग का फैब्रिक है या लेस है, इस तरीके से आप अटैच करके लुक और अच्छे से सुंदर और भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए आज का ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो चुका है। आज का ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो आपसे मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.